तो फाइनली गाइज आप लोग जो इंतजार कर रहे थे 5 Door Thar के लिए, तो भाई आपका जो इंतजार है वो खत्म हो चुका है। ऑफिशियली टीजर लॉन्च कर दिया है mahindra ने और ये है अपना 5 Door Thar का जो है टीजर। और भाई ये आज की इस वीडियो में जो जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो चीज़ें आप सुन के बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हो, क्योंकि मैंने बोला भी था कि भाई कहीं ना कहीं इस मंथ के एंड में आपको एक ऑफिशियली न्यूज़ देखने के लिए मिल जाएगी और भाई उन्होंने टीजर ही डाल दिया है। मैंने बोला था mahindra है भाई कुछ भी कर सकता है, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हो सकती है। प्राइस के बारे में बात करने वाले हैं, इंजन के बारे में बात करने वाले हैं, कब तक आपको ये है जो इसकी बुकिंग स्टार्ट देखने के लिए मिल जाएगी, सारी ओवरऑल चीज बात करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं, सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने फ्रेंड लोगों को पहले शेयर करके आ जाओ, क्योंकि जो थार लवर्स है उनके लिए वीडियो भाई बहुत ज़्यादा तगड़ी होने वाली है। अब देखो आप लोग जो है ऑफिशियली टीजर लॉन्च हो चुका है, मतलब यूट्यूब के ऊपर आ चुका है टीजर इसका। और अभी तक टीजर में आप लोग देखोगे गाड़ी को पूरा अच्छी तरीके से रिवील नहीं किया गया है। टीजर में सिर्फ एक ये चीज दिखाई कि हाँ अब भाई आप लोग जितने भी इंतजार कर रहे थे 5 Door Thar के लिए, अब भाई खत्म हो चुका है। अगर टीजर देख सकते हो इस महीने के एंड में लॉन्च हुआ है, तो कहीं ना कहीं या तो 30 के आसपास आपको इसका ट्रेलर देखने के लिए मिल जाए, नहीं तो अगस्त के स्टार्टिंग मंथ में ही आपको इसका जो है ट्रेलर देखने के लिए मिल जाएगा। और एक और न्यू अपडेट इसमें हुआ है जो कि न्यू mahindra Thar Roxx। तो भाई अब 5 Door Thar का नाम होगा Thar Roxx। तो भाई जो रॉक्स है ना, थोड़ा सा ऐसा लग रहा है, थोड़ा तगड़ा सा नाम लग रहा है, पर फिर भी आप लोग कमेंट करके बताना कि 5 Door Thar का जो आपको नेम कैसा लगा है। मेरे हिसाब से तो भाई थोड़ा अलग है, हटके है, सही है। बट बात कर लेते हैं अब गाड़ी के जो भी हमें एक टीजर में दिखाई दिया है इसके फ्रंट से। तो भाई अलॉय व्हील आप लोग देख सकते हो, जो इसके डायमंड कट अलॉय व्हील आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, टॉप मॉडल की अलॉय व्हील है। और हेडलाइट भी बताना भाई लोग आप लोग कमेंट करके कैसी लगी। भाई देखो आफ्टर मार्केट जाके आप लोग बहुत सारी मॉडिफिकेशन कराते हो, बट अब ऐसा मेरे को लगता नहीं आपको जाना पड़ेगा। 19 इंच के आपको जो इसमें अलॉयस मिलने वाले हैं डायमंड कट के, और आपका जो पीछे की लाइट है वो एलईडी आपको मिलेगी, जो कि आफ्टर मार्केट जैसे ही लग रही है। भाई मेरे को तो काफ़ी अच्छी लग रही है। और ऊपर आप लोग देख सकते हो इसकी ग्रिल, भाई ग्रिल ना एकदम मतलब अलग ही लेवल का कर रहा है, एक प्रीमियम लेवल मेरे को लग रहा है भाई। और कहीं ना कहीं आपको पता है जो टीजर में गाड़ी है वो टॉप मॉडल ही है, कोई इसका बेस मॉडल है, सेकंड बेस मॉडल तो नहीं दे सकते, एंड टॉप से नीचे भी नहीं देंगे। जो टीजर में ट्रेलर में आता है वो एक ऑफिशियली जो है इनका टॉप मॉडल होता है। तो टॉप मॉडल के हिसाब से भाई जो इसकी ग्रिल है, जो इसके अलॉयस है, जो इसकी लाइट है, मेरे को भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। गाड़ी के लुक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। बाकी आप लोग अभी तक अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हो कमेंट्स में, आपको थार कैसी लगी, थार का नाम कैसे लगा। अभी और भी बहुत सारी चीज़ें मैं बात करने वाले इस गाड़ी के ऊपर। अब भाई काफ़ी भाई लोग पूछ रहे होंगे भाई इसका प्राइस क्या हो सकता है, क्योंकि अब तो ये तो उनको आप सभी को पता लग गया होगा कि हाँ गाड़ी बहुत ही जल्दी हमें जो है मिल जाएगी अगले मंथ में। तो देखो मैंने आपको बोला था भाई कि जुलाई में काफ़ी भाई बोल रहे थे 17-18 तारीख को ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी, बट जुलाई में मैंने बोला था कि आप लोग वेट कर लो। देखो मेरे को तो लग नहीं रहा था, बट मैंने आपको अगस्त का बोला था और 15 अगस्त का भी डेट बोला था अपनी वीडियो में, क्योंकि कहीं ना कहीं 15 अगस्त आप सभी को पता है हमारे लिए देश के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो डेट जो है उसी डेट पर इन्होंने अपना एक लॉन्च डेट कंफर्म कर दिया है। मैं आपको बता रहा हूँ पंद्रह अगस्त को अपनी 5 Door Thar जो है आपको लॉन्च देखने को मिल जाएगी और बुकिंग वगैरह पहले से स्टार्टिंग हो सकती है, जितना हमें लग रहा है, जिस हिसाब से ट्रीजर अभी आ गया अगर इसका जो ट्रेलर है वो स्टार्टिंग में आ जाता है जुलाई के, सॉरी अपने अगस्त के मंथ में स्टार्टिंग में आ जाता है, तो कहीं ना कहीं ट्रेलर आने के बाद इनकी बुकिंग वगैरह भी जैसे कि आप लोग शोरूम में जाके करा सकते हो। बाकी देखो तो mahindra है भाई, सब चीज़ें अनएक्सपेक्टेड सा कर देती है एकदम से, आपको विश्वास नहीं होता और वही इन्होंने कर दिया है। क्योंकि यार देखो करा भी क्या यार, काफ़ी टाइम से आप लोग भी बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हो, उधर उधर सर्च कर रहे हो कि भाई 5 Door Thar का डेट क्या है, क्या लॉन्च होगी, क्या प्राइस है, कब तक हमें देखने के लिए मिलेगी। तो भाई फाइनली अब कंफर्म हो चुका है, पंद्रह अगस्त की डेट लिख के ले लो, आपकी mahindra thar आपको मिल जाएगी। और बुकिंग वगैरह अगस्त के स्टार्टिंग मंथ से ही स्टार्ट हो जाएगी, जैसे इसका ट्रेलर डाल दिया जाएगा ऑफिशियली तरीके से चैनल पे mahindra वाले पे जो भी इनका है, और उसके बाद इसकी बुकिंग वगैरह आप लोग करा सकते हो। आप शोरूम वगैरह जाके अपने आसपास में पूछ सकते हो भाई बुकिंग वगैरह कब से स्टार्ट है। आप अभी से पूछोगे जैसे जो भी आपको नॉलेज कहीं ना कहीं मिल जाएगी। और बाकी यार ओवरऑल आपको कैसी लगी गाड़ी, अभी देखो पूरा अच्छी तरीके से इन्होंने नहीं शो किया है, जैसे कि अच्छे से डोर ओपन होना, डोर दिखना और पूरा ओवरऑल गाड़ी को, बट फिर भी इन्होंने अब हिंट ये दे दिया है कि हाँ भाई अब गाड़ी आने वाली है। तुम्हारा जो सब्र था भाई, अब वो सब्र का फल तो मीठा ही होता है। बाकी भाई ओवरऑल गाड़ी का जितना भी इन्होंने लुक्स दिखाया है, मैं बता रहा हूँ ये गाड़ी एक अलग ही लेवल पे बिकने वाली है, अलग ही लेवल पे इसका ट्रेंड आने वाला है, जो कि यार बस अब वेट कर रहे हैं इस गाड़ी के हाइट की, साइज़ की, क्योंकि अगर ये गाड़ी कहीं ना कहीं स्कॉर्पियो एन को टक्कर देती है हाइट और साइज़ में, तो भाई मैं बताता हूँ फॉर्च्यूनर गाड़ी और भी जो बहुत सारी गाड़ी है ना जो एक टॉप एसयूवीज़ में आती है, भाई ये दोनों स्कॉर्पियो एन और एक थार 5 डोर, इनका जो भाई अलग ही लेवल का क्रेज़ बनने वाला है। फिर पब्लिक ना भाई बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियों पे नहीं जाएगी, कहीं ना कहीं भाई ये गाड़ी आपको बजट के अंदर मिलने वाली है। और भाई प्राइस की बात कर लेते हैं तो प्राइस भाई आप लोगों को मैंने बता दिया था चौदह से पंद्रह लाख इसका एक्स शोरूम हो सकता है, पर भाई mahindra है कुछ भी कर सकती है, क्या पता एक्स शोरूम साढ़े तेरह लाख आ जाए, तेरह लाख आ जाए, चौदह लाख आ जाए, बट फिर भी आप लोग चौदह से पंद्रह इसका एक्सपेक्टेड प्राइस सोच के चल सकते हो। बाकी आपको पूरी ओवरऑल वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और थार का नया नाम कैसा लगा, रॉक्स नाम, तो ये भी कमेंट करके बताना। तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर देना वीडियो को और शेयर कर देना। धन्यवाद।